Hello friends, milk honey face pack बनाने के लिए सबसे पहले थोड़ा सा दूध लें। दूध हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये हमारे Pimple को दूर करता है, साथ ही साथ ये स्किन में ग्लो लाता है, dryness दूर करता है। फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा Honey मिक्स करें, शहद मिला लें। शहद हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है क्योंकि ये हमारे छोटे मोटे घाव या किसी भी तरह के निशान या जो भी स्किन में हमारी प्रॉब्लम हो जाती है, रैशेज़ वाली प्रॉब्लम हो या जो झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, उसे बहुत ही आसानी से दूर कर देता है। मैदा नॉर्मली हमारे घर में ईज़िली मिल जाता है। मैदा में पाए जाने वाले बहुत सारे ऐसे विटामिन्स हैं जो हमारे स्किन को बहुत ज़्यादा यंग रखने में मदद करता है, स्किन में ग्लो लाता है, निखार लाता है। ऑरेंज के जो छिलके हैं, संतरे के जो छिलके हैं, आप उसका पाउडर बना लें और आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। संतरे के छिलके में बहुत सारे ऐसे विटामिन्स पाए जाते हैं जिससे स्किन की डार्कनेस दूर होती है और आपकी स्किन में निखार आता है। साथ ही आपके चेहरे पे अगर किसी भी तरह के निशान हैं, कटे के निशान हो या Pimple के निशान हो या किसी भी तरह के निशान हैं, वो बहुत ही आसानी से आपके रेगुलर यूज़ करने से दूर हो जाता है। फ्रेंड्स, इसे अच्छे से मिक्स कर लें और अपनी स्किन पे 20 मिनट या आधे घंटे के लिए आप इसे लगा रहने दें, या आप इसे सुखा भी सकते हैं। फिर इसे आप गुनगुने पानी से अच्छे से वॉश कर लें क्योंकि अभी सर्दी का मौसम चल रहा है। वैसे आप इसे गर्मी के दिनों में ठंडे पानी से वॉश करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। आप इसे हर मौसम में यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये Face pack मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो एक बार आप ज़रूर ही यूज़ करके देखें और मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके कि आपको ये Face pack कैसा लगा। फ्रेंड्स, वैसे नॉर्मली मैंने इसमें अभी Turmeric, हल्दी पाउडर मिक्स नहीं किया, बट आप चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे स्किन में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। आप देख सकते हैं इससे कितना ज़्यादा ग्लो आता है।